नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल technicaldelight में। दोस्तों उम्मीद करते हैं, आशा करते हैं आप सभी लोग जहां भी हैं स्वस्थ हैं एवं खुशहाल हैं। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं Madhya Pradesh power generating company limited के बारे में, जो कि एमपी सरकार के अंतर्गत है और जो ये है हमारा ब्लॉक नंबर नाइन शक्ति भवन रामपुर जबलपुर की ब्रांच का है। इसके अंतर्गत जो वैकेंसी निकली है उसके बारे में आज हम यहाँ पे बात करेंगे। नोटिफिकेशन में आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, जो डेट दी गई है आपकी नौ तीन दो हज़ार चौबीस की है, ठीक है। उसके बाद आप नीचे देखिए, इसमें जो पोस्ट निकली है कनिष्ठ अभियंता की, जो डिप्लोमा एंड बीटेक बेसिस पे है एंड आईटीआई बेसिस पे भी कुछ सीटें दी गई हैं इसमें। तो कनिष्ठ अभियंता की अगर बात कर लें तो इसमें आप देख सकते हैं संयंत्र मैकेनिकल, संयंत्र इलेक्ट्रिकल और संयंत्र इलेक्ट्रॉनिक्स, इसमें पोस्टें दी गई हैं जो कि रेगुलर वैकेंसीज है। इसमें आप देख सकते हैं टोटल वैकेंसीज की बात कर लें मैकेनिकल ब्रांच में तो तेरह पोस्टें हैं, इलेक्ट्रिकल ब्रांच में पाँच पोस्टें हैं एंड तीन पोस्टें हैं किसमें, इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में। जिसमें यूआर की बात करें तो यूआर की जो पोस्टें हैं इलेक्ट्रिकल ब्रांच में तीन है और मैकेनिकल ब्रांच में भी तीन आपको दी गई हैं, बाकी कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद देख, देख लेंगे आप सिविल ब्रांच के लिए देख सकते हैं टोटल छः पोस्टें हैं, जिसमें यूआर की तीन पोस्टें हैं। उसके बाद संयंत्र सहायक जो पोस्ट है हमारी, ये पोस्ट किसके लिए है, आईटीआई वाले कैंडिडेट्स के लिए, जो मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल। इसमें आप देखेंगे तो इसमें जो पोस्टें दी गई हैं टोटल 83 पोस्ट और 56 पोस्ट दी गई हैं मैकेनिकल कैंडिडेट्स के लिए। जिन्होंने फिटर से आईटीआई किया है वो कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होंगे। इलेक्ट्रिकल ब्रांच ब्रांच में इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रीशियन से और वायरमैन वगैरह से जिन्हें किया है आईटीआई वो कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल होंगे। जिसमें यूआर की पोस्ट है उन्नीस और इसमें दिया गया है पोस्ट बारह, ठीक है। बाकी कैटेगरी वाइज आप यहाँ देख सकते हैं जिसकी जो जो कैटेगरी रहेगी, ठीक है। उसके बाद ये पोस्ट जो दी गई है स्टाफ नर्स की एंड औद्योगिक संयोजक, ये फार्मासिस्ट की दी गई है। उसमें देखिए टोटल आठ और चौदह पोस्ट दी गई हैं। इस तरीके से टोटल वन हंड्रेड नाइन्टी वन पोस्टें यहाँ पे दी गई हैं। उसके बाद जब आप यहाँ देखेंगे ये टोटल रेगुलर बेसिस की वैकेंसी है और चयन प्रक्रिया जो भी होगी आपकी सीबीटी मोड में करवाई जाएगी, जिसमें हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे, एक क्वेश्चन एक मार्क का रहेगा, ठीक है, और उसी के आधार पे आपका सिलेक्शन करवाया जाएगा। जो भी सीबीटी मोड में परीक्षा आपकी आयोजित की जाएगी वो मध्य प्रदेश राज्य के विभिन्न शहरों में आयोजित की जाएगी। उसके बाद फॉर्म फीस की अगर बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं बारह सौ रुपये का फॉर्म फीस पे करना होगा यूआर कैंडिडेट्स के लिए। एंड मध्य प्रदेश के जो मूल निवासी कैंडिडेट्स हैं, ओबीसी, गैर creamy layer, non creamy layer, SC, ST and जितने भी कैंडिडेट्स हैं ईडब्ल्यूएस वाले, उनको सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का फॉर्म फी पे करना रहेगा, ठीक है। फॉर्म फी जो आप पे करेंगे उसमें किसी भी प्रकार का कोई रिफंड नहीं किया जाएगा। आवेदन को जो इसकी वेबसाइट का लिंक आपको दिया गया है, मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप डायरेक्टली साइट को विजिट भी कर पाएंगे और आप डिस्क्रिप्शन के थ्रू वहाँ पर जा सकते हैं। आपके दसवीं का अंक सूची होना चाहिए, मध्य प्रदेश का मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, जो जो मध्य प्रदेश के निवासी कैंडिडेट्स हैं। अदर स्टेट वाले कैंडिडेट जो भी इसमें फॉर्म भरेंगे वो यूआर में काउंट होंगे और वो यूआर की ही सीट में एलिजिबल हो पाएंगे, ठीक है। इसमें आप देखिए ऑनलाइन आवेदन करने की जो तिथि है दो चार दो हज़ार चौबीस से संभावित है, यानी दो अप्रैल से आपका फॉर्म फी भरना चालू हो जाएगा और तीस चार दो हज़ार चौबीस उसकी आखिरी तिथि दी गई है।
उसके बाद देखें नेक्स्ट पॉइंट पे, इसमें जो क्वालिफिकेशंस की बात कर लें तो आप यहाँ देख सकते हैं कनिष्ठ अभियंता, मैं एक ब्रांच का बता रहा हूँ, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से A I C T U G C के द्वारा यहाँ पे आपका B B Tech and diploma candidate जो भी होंगे तो इसमें एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। उसके बाद अनारक्षित में मध्य प्रदेश के मूल निवासी अन्य पिछड़ा वर्ग अभ्यर्थियों के न्यूनतम पैंसठ परसेंट अंक होना चाहिए। आपके डिप्लोमा और बीटेक वगैरह जो भी आपकी क्वालिफिकेशंस है उसमें आपके सिक्सटी फाइव परसेंट या उसके समतुल्य होना चाहिए। सी जी पी ए पैटर्न में है तो उसका मल्टीप्लाइंग फैक्टर से आप मल्टीप्लाई करके भी देखेंगे तो आपको उतना परसेंट आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दिया गया है कि जो वहाँ के निवासी हैं एमपी के, उनके लिए साठ परसेंट तक का क्राइटेरिया रखा गया है और जो कैटेगरी वाइज है उनके लिए पचपन परसेंट का क्राइटेरिया रखा गया है, उनके पास होना चाहिए। उससे कम है अगर किसी कैंडिडेट का तो वो एलिजिबल नहीं होगा फॉर्म फी भर फॉर्म अप्लाई करने के लिए। सेम क्राइटेरिया होगा, फॉलो होगा इसमें इलेक्ट्रिकल वाली ब्रांच में। उसके अलावा देखें तो सेम क्राइटेरिया फॉलो होगा इलेक्ट्रॉनिक्स वाली ब्रांच में, बस आपका डिप्लोमा बीटेक उसी ब्रांच से होना चाहिए। उसके बाद देखिए संयंत्र सहायक जो है मैकेनिकल वाली ब्रांच में, इसमें आप देख सकते हैं पोस्ट कोड संख्या देखेंगे जीरो जीरो सिक्स। इसमें देखिए दिया गया है आपके हाई स्कूल होना चाहिए, machinist, fitter, welder, HPC welder mechanic, pump mechanic, वाहन motor mechanic, diesel mechanic trade से मध्य प्रदेश शासन या एनसीवीटी के द्वारा आपने कहीं से भी आईटीआई किया हुआ है तो आप इसमें एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। और परसेंटेज का क्राइटेरिया सेम है जो कि ऊपर दिया गया है। इलेक्ट्रिकल वाली ब्रांच में देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रीशियन, वायरमैन, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन, इन सभी ट्रेड्स के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होंगे संयंत्र सहायक इलेक्ट्रिकल में। तो जो भी कैंडिडेट्स इन्होंने जिन्होंने इस ब्रांचेस से आईटीआई किया हुआ है वो इसमें एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं जो एज लिमिट की बात की गई है तो एज लिमिट में आप देखेंगे पोस्ट कोड संख्या जीरो जीरो वन के लिए जो सबसे ऊपर था उसके लिए इक्कीस वर्ष के लिए न्यूनतम आयु है और बाकी जितनी भी पोस्टें हैं सबके लिए न्यूनतम आयु अठारह वर्ष रखी गई है। जिसमें पुरुष के लिए जो यूआर कैटेगरी कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए एज लिमिट जो दी गई है अठारह से लेकर चालीस साल तक दी गई है। मैक्सिमम एज आपकी चालीस साल होनी चाहिए। अदरवाइज आपके जो एमपी का निवास प्रमाण पत्र होगा उसके आधार पर आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं रिलैक्सेशन किन किन कैंडिडेट्स को दिया गया है। OBC, SC, ST and EWS candidate जो भी होंगे उनके लिए रिलैक्सेशन दिया गया है। तो यही सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। आप यहाँ देखेंगे सिलेबस में जो दिया गया है कि यहाँ पे जो भी आपका कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा आपसे करवाई जाएगी तो जन्म जन्मतिथि समान होने पे ऐसे उम्मीदवार को वरीयता दी जाएगी जैसे आपके दो कैंडिडेट्स हैं, सेम नंबर पे दो कैंडिडेट्स होंगे तो उसमें जिसकी एज लिमिट ज़्यादा रहेगी, जिसकी एज ज़्यादा रहेगी, कोई कैंडिडेट ट्वेंटी सिक्स ईयर का है, कोई कैंडिडेट ट्वेंटी फाइव ईयर का है, तो ट्वेंटी सिक्स ईयर वाले कैंडिडेट्स को उस सेम नंबर वाले कंडीशन पे रखा जाएगा। उसके बाद देखिए आप यहाँ पे प्रशिक्षण की जो अवधि होगी आपकी, जो प्रोबेशन पीरियड कहलाएगा, ट्रेनिंग पीरियड, वो आपका एक वर्ष का रहेगा, जिसमें कनिष्ठ अभियंता सिविल, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल वाली ब्रांच के लिए और जो संयंत्र सहायक होंगे उन सभी के लिए नौ माह का रखा गया है, ठीक है।
कि उनको नौ मंथ का रिलैक्स वो दिया जाएगा, ट्रेनिंग पीरियड दिया जाएगा। वेतनमान की अगर बात करें तो आप यह देख सकते हैं जो आईटीआई वाले कैंडिडेट्स हैं उनके लिए पच्चीस हज़ार तीन सौ बेसिक से लेकर अस्सी हज़ार पाँच सौ रखा गया है। उसमें न्यूनतम दिया गया पच्चीस हज़ार तीन सौ और पच्चीस हज़ार तीन सौ, तो यानी आपकी सैलरी ग्रॉस सैलरी जो बनेगी वो approximately forty two forty five thousand के अप्रॉक्स बनेगी, ठीक है। और जितने भी डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स हैं आप लेवल में देख सकते हैं आठ लेवल पे है, तो उसमें बत्तीस हज़ार आठ सौ अगर बेसिक रखा गया है तो आपकी salary approximately sixty two sixty five thousand के अप्रॉक्स बन जाएगी। तो यही एक इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी को देनी थी। आप यहाँ कैटेगरी वाइज जो भी है सीटों का देख सकते हैं कि कितनी कितनी सीटें किस किस कैटेगरी में दी गई हैं, और आप यहाँ टोटल वन हंड्रेड नाइन्टी वन पोस्टें यहाँ पे दी गई हैं, ठीक है। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो आपको पसंद आता है, आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। फिर भी आपका कोई क्वेरी होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो बने रहने के लिए धन्यवाद।